दोस्तों स्वागत है आपका एक बहुत ही धमाकेदार और इंटरेस्टिंग video में। आज का ये video bloggers के लिए वरदान होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा आप AI tool की हेल्प से SEO friendly article जो कि 100% ह्यूमन जनरेटेड होंगे किस तरीके से लिखवा सकते हो। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको आर्टिकल लिखने में दिक्कत होती है लेकिन फिर भी blogging करना चाहते हैं, तो ये video आपकी बहुत हेल्प करेगा। आपको AI tool को यूज करने का मैं एक जबरदस्त तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप SEO friendly articles चुटकियों में इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर अपने blog के लिए आसानी से लिखवा सकते हो। आप एक दिन के 10, 20, 50 जितने चाहे उतने आर्टिकल लिखवा सकते हो। गूगल पे रैंक भी करेंगे, AdSense Approval भी मिलेगा और आप पैसा भी कमाओगे। लेकिन यहां पे मैं आपसे एक बात करना चाहता हूं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि AI tool से आर्टिकल लिखवाते हैं, कॉपी पेस्ट करते हैं, अपने आर्टिकल्स को रैंक भी करवा लेते हैं, AdSense का अप्रूवल भी ले लेते हैं और यहां तक कि पैसा भी कमा लेते हैं। यूट्यूब पे ऐसी ढेरों videos मिल जाएंगी जो कि 100% सच है, क्योंकि मैंने खुद भी देखा है कि कॉपी पेस्ट कंटेंट से भी पैसा कमाया जा सकता है। लेकिन जब वही चीज आप करने जाते हो तो आपको सिर्फ मेहनत लगती है, एक रुपए की भी अर्निंग नहीं होती। ऐसा क्यों होता है उसका मैं रीजन बताता हूं। दो चीजें हैं जो आपको फॉलो करनी पड़ेंगी अगर आप इस मेथड से पैसा कमाना चाहते हो। पहली है स्ट्रेटेजी और दूसरा है एक्सपीरियंस। जितने भी लोग कॉपी पेस्ट से या फिर एआई से आर्टिकल्स लिखवा के पैसा कमा रहे हैं वो पहली बार में सफल नहीं हुए। उन्होंने एक बार किया, सफल नहीं हुए, दूसरी बार किया, सफल नहीं हुए, लेकिन हर बार कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट्स करते गए और ऐसे करते करते उनको एक ऐसा ट्रिक पता लग जाता है जिससे वो ये काम कर लेते हैं। अगर आपको भी आर्टिकल लिखने में दिक्कत होती है तो जो तरीका मैं आपको बताऊंगा इसको एज it is use करना और साथ में अपना दिमाग लगाना। अगर आप ये सोचोगे ना भाई ने बता दिया तो मैं इसी तरीके को फॉलो करूंगा, अपना दिमाग नहीं लगाऊंगा, तो सॉरी टू से आप कुछ नहीं कर सकते हो। थोड़ा बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा क्योंकि सफल वही होते हैं जो निरंतर प्रयास करते रहते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं किस तरीके से AI tool का यूज करके आपको आर्टिकल्स लिखवाने हैं जो कि SEO friendly होंगे और गूगल में रैंक भी करेंगे। तो गाइस सबसे पहले यहां पे मैं ट्रिक बताने से पहले, अपनी स्ट्रेटेजी बताने से पहले यहां पे आपको कुछ दिखाना चाहता हूं कि नॉर्मल लोग अगर chat gpt पे या किसी भी AI tool पे जाते हैं तो वहां पे नॉर्मल आर्टिकल कैसे लिखते हैं और जो आर्टिकल हमें chat gpt लिख के देता है वो हमारा ह्यूमन जनरेटेड होता है नहीं होता, ये सारी की सारी चीजें मैं आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा पहले, उसके बाद मैं आपको ट्रिक बताऊंगा। तो आपको video को स्किप नहीं करना अगर आप स्ट्रेटेजी को अच्छे से समझना चाहते हो। तो दोस्तों जो चीजें मैं आपको बताने वाला हूं ना, इसे देखने के बाद ना आपका दिल खुश हो जाएगा, क्योंकि देखो नॉर्मल लोग chat gpt को यूज कैसे करते हैं अभी मैं आपको ये दिखाने वाला हूं, और जब मैं आपको ट्रिक बताऊंगा ना तो दोनों का डिफरेंस आपको समझ आ जाएगा कि राहुल भाई ये चीज पॉसिबल कैसे है। तो सबसे पहले अपनी स्ट्रेटेजी को अप्लाई करने से पहले किस तरीके से नॉर्मल लोग chat gpt का यूज करते हैं हम वो देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पे मैंने chat gpt को बोला what is red sauce pasta, ठीक है, मैंने बोला कि मुझे इसके ऊपर एक आर्टिकल लिख के दे दो, रेड सॉस पास्ता क्या होता है। तो देखो chat gpt ने बड़ी खूबसूरती से लिखना स्टार्ट कर दिया। तो chat gpt ने जो भी लिखा हम उसमें से कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद एक वेबसाइट पे आते हैं जिसका नाम है ज़ीरो G P T dot com.
यहाँ पे हम चेक कर सकते हैं कि हमने जो आर्टिकल लिखा है वो किसी एआई से लिखा है या खुद से लिखा है। तो यहाँ पे मैंने chat gpt से लिखे हुए आर्टिकल को डाला और देखो इसने बताया your text is AI GPT generated, यानी जो आपने लिखा है वो एआई ने जनरेट किया। तो इसने कितनी खूबसूरती से ये पता लगा लिया कि हमने एआई से आर्टिकल को जनरेट किया है। तो अब मैं आपको बताऊंगा वो स्ट्रेटेजी जिसको फॉलो करके अगर आप chat gpt से लिखवाओगे ना तो कोई भी टूल ये नहीं बता पाएगा कि आपने किसी ai tool से लिखवाया, वो हंड्रेड परसेंट ऐसा लगेगा जैसे आपने खुद लिखा है। तो गाइज आपने देखा, देखो टूल तो सभी के पास है, chat gpt कोई भी फ्री में यूज कर सकता है, लेकिन इसको यूज करने का सही तरीका क्या है जिससे आप ऐसे आर्टिकल्स लिखवा सको जो हंड्रेड परसेंट गूगल में रैंक करेंगे, वो मैं आपको अभी बताऊंगा। ठीक है, तो चलिए अब चलते हैं अपनी स्ट्रेटेजी की तरफ। अब बारी आती है कि chat gpt का यूज करके हमें ऐसी कौन सी स्ट्रेटेजी को फॉलो करना है कि chat gpt जो रिजल्ट्स औरों को दे रहा है वो हमें नहीं देगा, हमें बिल्कुल वैसे आर्टिकल लिख के देगा जैसे किसी इंसान ने लिखे हो। अब ये काम कैसे करवाया जाता है, पर्टिकुलरली इसके कुछ स्टेप्स हैं जो हमें फॉलो करने होते हैं और वो क्या-क्या स्टेप्स हैं ये मैं आपको लैपटॉप की स्क्रीन पे बताता हूं। आप मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर, एलईडी वेलईडी कहीं से भी कर सकते हो, आपकी चॉइस है। तो दोस्तों अब मैं जो चीज़ें आपको समझाऊंगा ना उनको ध्यान से समझना, सिर्फ कॉपी पेस्ट वाला काम मत करना, क्योंकि जब आप किसी चीज़ को ध्यान से समझ के करते हो तभी आप उसे बेटर तरीके से कर पाते हो। यहाँ पे सबसे पहला हमारा जो स्टेप है, मैंने chat gpt को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद हमें chat gpt के ऊपर ये वाली कमांड देनी है। बेसिकली chat gpt एक इतना ज़बरदस्त टूल है, आपको इसे यूज़ करना आना चाहिए, आप इससे बहुत अच्छे अच्छे आर्टिकल्स और बहुत अच्छे अच्छे काम कर सकते हो। तो हमारा जो पहला यहाँ पे इसको प्रॉम्प्ट देंगे, हम कमांड देंगे, वो देंगे I am going to give you some information, कि मैं तुम्हें कुछ इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ before asking you to write an article, कि कुछ आर्टिकल लिखने से पहले मैं तुम्हें कुछ इंफॉर्मेशन दूंगा, तुम्हें उस चीज़ को ध्यान से समझना है। तो मैं chat gpt से पूछ रहा हूँ क्या आप इस चीज़ को समझ सकते हो, तो मैंने एंटर किया तो देखो chat gpt ने मुझे आंसर किया yes I understand, please provide me with the information you would like to include me in the article, कि आप मुझे वो इन्फॉर्मेशन दो जो मुझे आर्टिकल में इंक्लूड करनी है। ठीक है, तो ये इसने कहा कि मैं इंग्लिश में लिखने के लिए हैप्पी हूँ। ठीक है, इसके बाद बात आती है हमारे दूसरे स्टेप की। अब ये जो दूसरा स्टेप है इसको ध्यान से समझना, ठीक है, बहुत ही आसान स्टेप है और मैं आपको समझाऊंगा। तो मैंने इस कमांड को यहाँ पे लिख दिया। बेसिकली इस कमांड का मतलब क्या है मैं आपको समझा देता हूँ भाई, कॉपी पेस्ट तक मत रहना, पहले ही बोल रहा हूँ, समझ लो। ठीक है, जब भी कोई आर्टिकल हम लिखते हैं तो दो चीजें मेन होती हैं, परप्लेक्सिटी और ब्रूस्टीनेस। ठीक है, ये दो चीजें होती हैं। तो जो ह्यूमंस होते हैं वो इन दोनों चीजों को यूज करके अपने आर्टिकल को लिखते हैं। देखो हम सोचते भी हैं आर्टिकल लिखते समय, ठीक है, यानी हम अपनी फीलिंग्स को डालते हैं। लेकिन एआई कंटेंट क्या होता है, एआई कंटेंट ना ज़्यादातर एक जैसा होता है। आप chat gpt से कुछ पूछोगे वही सेम वर्ड्स वो यूज़ करेगा आपके लिए, और कोई पूछेगा उसके लिए भी सेम वर्ड्स यूज़ करेगा। तो हम इस कमांड के थ्रू chat gpt को कह रहे हैं कि तुम्हें ह्यूमंस की तरह एक्ट करना है, आपको एक रोबोट की तरह एक्ट नहीं करना कि आपसे जो पूछा आप सभी को सेम आंसर करोगे। तो लास्ट में हमने इसको बोला क्या आप इस चीज को समझते हो, तो यहाँ पे chat gpt ने पूरा हमें आंसर किया, yes I understand, I keep in mind concept of, ये हमने इसको दिया परप्लेक्सिटी एंड ब्रुस्टीनेस, कि मुझे इन कंसेप्ट्स का पता है, जब हम आर्टिकल लिखते हैं तो मैं इसी के अनुसार आपका आर्टिकल लिखूंगा। ठीक है, दो स्टेप हो गए। इसके बाद तीसरा स्टेप आता है, हम इसको अब आर्टिकल लिखने के लिए बोलेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करते हैं कमांड को, और यहाँ पे कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, अब इसका मतलब क्या है कि जो मैंने आपको कंसेप्ट बताए पहले, आपको यूज करके उसे परप्लेक्सिटी एंड ब्रिस्टीनेस को यूज करके एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल लिखना है। ठीक है, अब आप ऐसे ही एंटर कर दोगे तो ये कुछ भी आर्टिकल नहीं लिखेगा। तो अब आपको क्या करना है, अब जाना है आपको गूगल के ऊपर। गूगल के ऊपर जाने के बाद आप जिस भी टॉपिक के ऊपर chat gpt से human friendly SEO friendly article लिखवाना चाहते हो, आपको वो टॉपिक यहाँ पे सर्च करना है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं करता हूँ रेड सॉस पास्ता। ठीक है, जैसे कि हमने रेड सॉस पास्ता से रिलेटेड लिखवाया था पहले chat gpt से, लेकिन उसने हमें ढंग से लिख के नहीं दिया, उससे पता लग गया था कि ये एआई कंटेंट है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ रेड सॉस पास्ता रेसिपी। तो यहाँ पे हम कुछ भी खोल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये वेबसाइट खोल ली, इसके जस्ट लिंक को कॉपी करना है मुझे। मैंने लिंक कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद वापस आऊँगा, ये जो मैंने थर्ड कमांड लिखी थी, इसके बाद मैं उस लिंक को कॉपी कर दूंगा। यहाँ पे देखो, इस लिंक को मैंने पेस्ट कर दिया और एंटर किया। एंटर करने के बाद ना आप जो chat gpt आर्टिकल लिखेगा ना, एक नंबर का ज़बरदस्त आर्टिकल होगा और वो हंड्रेड परसेंट ह्यूमन रिटर्न होगा। प्रूफ करके दिखाता हूँ, नहीं मानोगे मुझे पता है। हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखो ये काफ़ी स्पीड में चल रहा है, मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि वीडियो में ज़्यादा लंबी नहीं करनी। ये जो इसने लिखा है मैंने इसको कॉपी किया। कॉपी करने के बाद सेम वेबसाइट पे है जहाँ पे हमने पहले नॉर्मल chat gpt से लिखवाया था। अपनी स्ट्रेटेजी को फॉलो करने से पहले इसने बोला हंड्रेड परसेंट आपने chat gpt से लिखवाया। अब मैं क्या करता हूँ, जो हमने स्ट्रेटेजी अप्लाई की है, जो स्टेप्स अप्लाई किए हैं, उसको मैंने यहाँ पे पेस्ट किया, डिटेक्ट टेस्ट पे क्लिक किया, तो आप देखोगे your text is mostly like human written. ठीक है, समझ आया? ठीक है, और यहाँ पे देखो zero percent A I chat G ये जीपीटी, यानी इसका मतलब क्या है कि हमारा सारा कंटेंट जो है वो ह्यूमन ने लिखा है, इसने डिटेक्ट नहीं कर पाया। क्यों? क्योंकि भाई जो तीन स्टेप्स बताए हैं ना, पावरफुल स्टेप्स हैं। अब हमारे पास देखो पूरा आर्टिकल आ चुका है। ठीक है, अब आता है वीडियो का मेन स्टेप। देखो chat gpt से आपको ह्यूमन फ्रेंडली आर्टिकल लिखने आ गए, जिसको ai tool भी डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है कि आपने एआई से लिखवाया है। अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है, अभी तो यार बहुत धमाका बाकी है, तो वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि मेन पार्ट तो अभी आने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे chat gpt ने हमें हंड्रेड परसेंट यूनिक आर्टिकल तो लिख के दे दिया जो कि ह्यूमन जनरेटेड कंटेंट की तरह बिल्कुल लग रहा है। अब बात आती है क्या ये गूगल में रैंक करेगा, तो मैं कहूंगा नहीं करेगा। अब क्यों नहीं करेगा आप कहोगे, आपने तो बोला था ऐसे आर्टिकल लिखवाएंगे जो गूगल में रैंक करेंगे।
मैंने आपको एक चीज और बोली थी कि यहाँ पे दो चीजें लगती हैं, स्ट्रेटेजी और एक्सपीरियंस। अब बात आती है अपना थोड़ा सा दिमाग लगाने की। यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकली कुछ ऐसी चीजें बताता हूं, जब हमें ये आर्टिकल मिल जाएगा जो कि ह्यूमन जनरेटेड होगा बिल्कुल। अब इसके अंदर क्या-क्या चेंजेस करने हैं, इसको SEO friendly कैसे बनाना है, वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप लैपटॉप पे बताता हूं। इसको फॉलो कर लेना, इससे क्या होगा, आपका जो आर्टिकल है और अच्छे लेवल का बन जाएगा, थोड़ा सा ह्यूमन टच आ जाएगा। बाकी एआई से हमने करवा ही लिया तो हमारा आर्टिकल रैंक भी करेगा, अप्रूवल भी मिलेगा। तो चलिए ये कैसे करते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूं।
तो गाइज यहाँ पे अब मैं आपको बताता हूँ आपको कौन-कौन से स्टेप्स को फॉलो करना है और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं। अब आपके मन में एक चीज़ ये भी आ रही होगी कि भाई आपने मुझे स्टेप्स तो बता दिए कि तीन स्टेप फॉलो करने हैं, लेकिन वो कमांड्स हमें कहाँ पे मिलेंगी जो आपने यूज़ करी थी। अब ये जो कमांड्स हैं ये आपको मिलेंगी मेरे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाना है, ये कमांड्स वाली फाइल आपको मिल जाएगी। आपको ये तीनों कमांड्स वहाँ पे उस फाइल को डाउनलोड कर लेनी है, कॉपी करो और chat gpt का यूज़ करो। अब बात करते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे आर्टिकल लिखवाया, इसके बाद मैंने इस आर्टिकल को यहाँ पे वर्ड में कॉपी कर लिया। अब मैं आपको बताऊंगा आपको इसे SEO friendly कैसे बनाना है। देखो जो chat gpt है ना, प्रॉपर SEO friendly article नहीं बना सकता, थोड़ा आपको अपना दिमाग लगाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहली चीज आपको कीवर्ड रिसर्च करनी है। देखो कीवर्ड रिसर्च कैसे करते हैं वो तो मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको एक कीवर्ड निकालना है। फॉर एग्जांपल गूगल पे मैंने सर्च किया रेड सॉस पास्ता रेसिपी, ये काम आपको कीवर्ड रिसर्च का chat gpt से आर्टिकल लिखवाने से पहले करना है। तो यहाँ पे मैं अगर आपको सर्च करके दिखाता हूँ red sauce pasta recipe US में कितना इस पे वॉल्यूम है, क्या कुछ सर्चेज हैं, तो आप देखोगे बयालीस कीवर्ड डिफिकल्टी है और इसके दो हज़ार सर्चेज हैं हर महीने के यूएस के अंदर। अगर इसी चीज़ को हम इंडिया में करते हैं तो आपको रिजल्ट थोड़े डिफरेंट मिलेंगे। तो आपको चॉइस करनी है कि जो आप कीवर्ड रिसर्च कर रहे हो वो पर्टिकुलरली कौन सी कंट्री के लिए कर रहे हो। ये देखो इंडिया में कितना है, अठारह कीवर्ड डिफिकल्टी और थ्री पॉइंट फाइव के सर्चेज, यानी सर्चेज ज़्यादा है यूएसए से, कीवर्ड डिफिकल्टी भी कम है। ठीक है, तो आप इस कीवर्ड को सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद हमें क्या करना होता है, जब हमें कीवर्ड मिल जाता है, आर्टिकल लिखवा लोगे, आपको क्या देखना है, जो chat gpt टाइटल देगा उसमें हमारा मेन कीवर्ड आता है नहीं आता। तो यहाँ पे आया हुआ है रेड सॉस पास्ता रेसिपी। ठीक है, तो ये बहुत अच्छी बात है। इसके बाद हमारा जो पहला पैराग्राफ हमें लिख के दिया गया उसकी पहली लाइन में कोशिश करनी है आपको कि आपका मेन कीवर्ड आ जाए। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पे एक लाइन ऐड कर देता हूँ। For example in this article we will tell you, ठीक है, नॉर्मल सी एक लाइन लिखेंगे, टेल you the yummy, ठीक है, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, रेड अपना मेन जो कीवर्ड है वो लिख देंगे, सॉस पास्ता, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा रेसिपी। तो इससे क्या होगा, मेन जो हमारा कीवर्ड है, मेन जो हमारा कीवर्ड है वो हमारी पहली लाइन में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा ये स्पेस देना था, ये आ गया। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको बोल्ड कर देंगे। यहाँ पे है जो हमारा मेन कीवर्ड, इसको बोल्ड कर दिया, पहले पैराग्राफ में आ गया। इसके बाद ठीक है, यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स, तो हम यहाँ क्या करेंगे, हम यहाँ इस तरीके से करेंगे रेड सॉस, ठीक है, और यहाँ पे हम क्या करते हैं पास्ता, इंग्रेडिएंट्स। तो ये क्या है, ये भी एक कीवर्ड है, रेड सॉस पास्ता एक कीवर्ड है, इसको भी हमने इंग्रेडिएंट यानी इसको हम हेडिंग रखेंगे अपने wordpress या blogger में, इसको हेडिंग बनाएंगे, ठीक है। ये हो गया, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, बार बार लिखना पड़ रहा है, ठीक है। ऑन पेज SEO इतनी मुश्किल नहीं होती। अब इंस्ट्रक्शंस इसने नॉर्मली लिख दिया कि बनेगा कैसे, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, रेड सॉस पास्ता मेरा मेन कीवर्ड था ये, रेसिपी इंस्ट्रक्शंस हेडिंग में भी डाल दिया, ठीक है, बीच में भी आप कहीं पे भी यूज़ कर लें। उसके बाद नीचे कंक्लूजन में, ठीक है। सो हम यहाँ पे ना एक और बार इंक्लूड कर सकते हैं अपने कीवर्ड को, मैं आपको बताता हूँ कैसे। तो गाइज यहाँ पे मैंने लाइन ऐड करी, now you know the red sauce pasta recipe, ये मैंने अपना मेन कीवर्ड इंक्लूड कर लिया। You can make it for your kids and they will become happy after eating this, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने एक लाइन ऐड कर दी। बेसिकली इस लाइन का मतलब क्या था कि हमें अपने मेन कीवर्ड को यहाँ पे एंटर करना है। तो ये हमारा जो आर्टिकल हुआ ये थोड़ा बहुत SEO friendly हो गया जितना होना चाहिए। इसके अलावा आपको इमेजेस लेनी है गूगल से, उसके ऑल्ट टेक्स्ट के अंदर अपने मेन कीवर्ड को डाल देना है, तो आपका पूरा आर्टिकल SEO friendly बन जाएगा और डेफिनेटली गूगल में रैंक करेगा।
तो गाइज ये थी कंप्लीट video किस तरीके से आप एआई से अपने आर्टिकल को लिखवा सकते हो। अब लास्ट में मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, अपना ओपिनियन की बेस्ट क्या है। एआई से अगर आप आर्टिकल लिखवाते हो वो ज्यादा बेस्ट है या खुद से लिखे हुए आर्टिकल बेस्ट होते हैं। तो गाइज मैं अपनी ओपिनियन अगर देना चाहूं तो मुझे देखो आर्टिकल लिखना अच्छा लगता है। अगर आप कंपेयर करके देखोगे एआई आर्टिकल को और एक ह्यूमन जनरेटेड आर्टिकल को, तो आपको जो बेस्ट पाएगा वो ह्यूमन वाला पाएगा। अगर एआई जनरेटेड कंटेंट ही अगर बेस्ट होता, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि chat gpt के बाद तो blogging खत्म हो जाएगी, तो मैं आपको एक चीज बोलता हूं कि ये चीजें पहले भी होती थी। जब इंटरनेट इतना ज्यादा वायरल हो गया, बहुत सारी वेबसाइट्स आ गई, जितने भी न्यूज चैनल्स हैं सबकी वेबसाइट सबकी ऐप्स बन गई, तो लोग ये बोलते थे कि न्यूज़पेपर तो बिकने बंद हो जाएंगे। क्या बिकने बंद हुए? न्यूज़पेपर तो आज भी लोग खरीदते हैं, वही न्यूज़ वो ऐप पे भी पढ़ सकते हैं, लेकिन न्यूज़पेपर आज भी खरीदे जाते हैं। बिल्कुल सेम ऐसे ही जो एआई है बिल्कुल भी blogging को खत्म नहीं कर सकता, क्योंकि एआई एक लेवल तक आपको रिजल्ट दे सकता है किसी भी चीज के ऊपर, लेकिन हमारे दिमाग से ज्यादा आगे नहीं जा सकता, क्योंकि एआई को इंसानों ने बनाया है, एआई ने इंसानों को नहीं बनाया। और जो क्रिएटर होता है ना वो हमेशा ऊपर होता है। हमने एआई को बनाया है, एआई ने हमें नहीं बनाया, तो जो हमारी क्रिएशन होगी ना वो एआई से ऊपर होगी। तो मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है, अगर आपको blogging एज अ प्रोफेशनल करनी है, लाइफ टाइम तक करनी है, तो मैं तो यही कहूंगा कि देखो स्टार्टिंग में आप इस टूल का यूज कर सकते हो, इस मेथड का यूज कर सकते हो, लेकिन कोशिश करो जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हो उसमें अपने पसंद के टॉपिक पे एक blog अपना ऐसा रखो जहां पे आप खुद आर्टिकल लिखो। धीरे धीरे करके आप आर्टिकल लिखने के एक्सपर्ट बन जाओगे और आपको आर्टिकल लिखना आ जाएगा। और जिस दिन ये हो गया उस दिन आपको एक सफल ब्लॉगर बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं जो मैंने स्ट्रेटेजी बताई काम नहीं करती, बहुत लोगों के लिए करती है, लेकिन एक्सपीरियंस के साथ करो और एक्सपीरियंस लो, फिर उसमें इंप्रूवमेंट्स करो, ऐसे करते करते आप अपनी ही कोई स्ट्रेटेजी बना लोगे और आपका इस मेथड से पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए मिलता हूं आपसे अगली video में। अगर blogging में
ऑनलाइन अर्निंग में यूट्यूब से रिलेटेड कोई भी दिक्कत आ रही हो, आप अपने भाई को कमेंट कर सकते हो, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा। और अगर आप blogging कर रहे हो, कितनी भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, निरंतर प्रयास करते रहो, जो प्रॉब्लम आ रही है उसके सॉल्यूशन निकालते रहो, उदास मत होना, मोटिवेटेड रहो। बस एक चीज सोच लेना कि जो मैंने सोचा था जब मैंने blogging स्टार्ट करी थी, मुझे उस एम को पूरा करना है। बस ये ख्याल मन में लेके चलना, सारी प्रॉब्लम्स को हटा देना, आप blogging में सफल हो जाओगे। तो चलिए मिलता हूं आपसे अगली video में, तब तक के लिए मेहनत करते रहो, मुस्कुराते रहो, आप सभी के सपने पूरे होंगे। Bye bye.